Dear students, hello my friends, welcome back to my YouTube channel English by Dhirendra Mishra sir. Students, आज मैं सभी को यहाँ पे डायरी राइटिंग सिखाने वाला हूँ। तो डायरी राइटिंग क्या होता है, सबसे पहले हम इसको समझ लेते हैं। डायरी राइटिंग इनफैक्ट में एक फॉर्म ऑफ लिटरेचर है, मतलब ये साहित्य का ही एक रूप है और ये पर्सनल डेली रिकॉर्ड होता है किसी के लाइफ का। और बहुत सारे राइटर हुए हैं आ, मतलब लिटरेचर में जिन्होंने मतलब डायरी लिखी है और ये रिकॉर्ड रखता है किसी के thoughts, feelings, reaction, experience, interest और ड्रीम्स का। यानी डायरी में सारी चीज़ों का रिकॉर्ड आता है, मतलब किसी भी व्यक्ति के थॉट्स, उसकी फीलिंग्स, उसके रिएक्शन, प्रतिक्रियाएँ, एक्सपीरियंस, अनुभव, इंटरेस्ट क्या है, फिर ड्रीम्स क्या हैं, स्वप्न क्या हैं, ये सारी चीज़ों का रिकॉर्ड रखा जाता है। तो आइए चलिए, सबसे पहले आज मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ या डायरी राइटिंग में देखते हैं। क्वेश्चन है, your school held a science exhibition. आपके स्कूल ने एक साइंस एग्जीबिशन का आयोजन किया। Prepare a diary entry on it, मतलब इस पर आधारित एक डायरी एंट्री तैयार करो। तो स्टूडेंट्स, टॉपिक भी दिया जा सकता है, कभी-कभी डायरी राइटिंग में टॉपिक नहीं देते हैं, ये दोनों बातें आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ टॉपिक मैंने साइंस एग्जीबिशन दिया है क्योंकि मेरा साइंस एग्जीबिशन क्वेश्चन में ये आया हुआ है। टाइमिंग यहाँ आप कोई भी दे सकते हैं, शाम का छः बजे, सात बजे, आठ बजे। मैंने यहाँ सूरत और नवंबर ट्वेंटी दे दिया है। तो आप पास्ट का कोई भी यहाँ पे मंथ और डेट लिख सकते हैं और प्लेस का नाम भी आप डाल सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। तो चलिए, ये साइंस एग्जीबिशन जो हुआ है स्कूल में वो मैं लिखने जा रहा हूँ और आप सभी ध्यान से देखिए। In my school the student of ninth and tenth classes had organised a science exhibition. मेरे स्कूल में जो स्टूडेंट थे नाइन्थ और टेंथ के क्लास के, उन्होंने ऑर्गेनाइज किया science exhibition. It was very interesting and informative. ये बड़ा ही रुचिकर था और बड़ा ही सूचनात्मक था। मतलब ये जो एग्जीबिशन लगाया गया इसमें लोगों का इंटरेस्ट भी आया और इसमें सूचनाएँ भी बहुत थी प्राप्त करने जैसी। It continued for three days. ये तीन दिनों तक चला जो एग्जीबिशन लगाया गया था। The efforts of all students were too much appreciable. सभी छात्रों के प्रयास बहुत ही प्रशंसनीय, प्रशंसा करने योग्य थे। Principal of S B public school inaugurated the exhibition. मतलब हमारे स्कूल ने शायद कोई एस बी पब्लिक स्कूल है उसके प्रिंसिपल को क्या किया, इनवाइट किया था। तभी यहाँ पे देखिए दिखा रहा है कि principal of S B public school, S B public school के प्रिंसिपल ने इनागुरेटेड उद्घाटन किया द एग्जीबिशन, इस प्रदर्शनी का।
ही then visited और तब वो गए ईच एंड एवरी सेक्शन प्रत्येक सेक्शन में वो खुद विजिट करने गए। प्रेज्ड प्रशंसा भी किया ऑल स्टूडेंट सभी छात्रों की bringing out the facts of science to the common man जिस प्रकार से उन्होंने साइंस के फैक्ट्स को कॉमन मैन के लिए सुलभ कराया मतलब परिचय कराया, जिस तरीके से अपने प्रोजेक्ट बनाकर अपने जो भी थे उनके मॉडल्स वो बना करके जिस प्रकार साइंस के फैक्ट को उन्होंने कॉमन मैन तक रखा, उस बात की प्रशंसा किया। किसने? Principal of S B public school ने। आगे देखिए क्या लिखा है student. The domestic, electronic, space, physics and computer sections were well organised and creative. ये जितने भी सेक्शन थे, डोमेस्टिक के, इलेक्ट्रॉनिक के, स्पेस के, फिजिक्स और कंप्यूटर सेक्शन, ये बहुत अच्छी तरह व्यवस्थित ढंग से बनाए गए थे और बड़े ही क्रिएटिव थे। The interesting sections were the solar system, a picture of modern India and the pollution control section. जो सबसे रुचिकर सेक्शंस थे उनमें सोलर सिस्टम था और मॉडर्न इंडिया का जो पिक्चर था ये और पोल्यूशन कंट्रोल सेक्शन, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग थे। अगली लाइन देखते हैं। It was very attracting to see the young students. ये बड़ा ही आकर्षण का केंद्र था देखना उन छोटे छोटे स्टूडेंट्स को। Explaining each point to visitors, किस प्रकार वो प्रत्येक पॉइंट को हर विजिटर्स को एक्सप्लेन कर रहे थे। कॉन्फिडेंटली, बड़े ही कॉन्फिडेंट विश्वास के साथ, एंड क्लियरली और बड़ी स्पष्टता से। मतलब उन छात्रों को देखना, ये दृश्य देखना कि किस प्रकार वो विजिटर को एक्सप्लेन कर रहे थे हर पॉइंट बड़े ही विश्वास से और साफ साफ ढंग से, बड़ा अच्छा लग रहा था। The most attraction was a toy robot. जो सबसे ज़्यादा आकर्षण का केंद्र था वो एक था toy robot. That worked on battery cells, जो बैटरी सेल्स पे चलता था। विच इंटरटेन्ड द विजिटर्स, जिसने सारे विजिटर्स को बहुत ही इंटरटेन किया, आनंदित किया। The popularity of the exhibition could be measured. Exhibition की पॉपुलरिटी, लोकप्रियता इस बात पे मापी जा सकती थी फ्रॉम this fact, इस फैक्ट पर दैट कि it was well attended by the public till the last day. मतलब पब्लिक के द्वारा इसको अंतिम दिन तक अटेंड किया गया, मतलब लास्ट डे, मतलब थर्ड डे भी लोग आते रहे, ऐसा नहीं कि लोगों का आना कम हुआ। इस बात से उसकी लोकप्रियता मापी जा सकती है। द विजिटर्स प्रेज्ड, यहाँ पे शायद दो बार लिखा है स्टूडेंट्स, एक ही बार आप समझेंगे। The visitors praised the young students for their sincere and constructive efforts. जितने भी विजिटर्स आए उन्होंने प्रशंसा किया सभी उन छोटे छोटे यंग स्टूडेंट्स की, उनकी सिंसियरिटी और कंस्ट्रक्टिव एफर्ट को देख करके।
अभी बहुत कुछ यहाँ पे है, लेकिन अब मैंने क्लोज कर दिया है कि there is a lot remaining अभी बहुत ज़्यादा कुछ बाकी है टू डिस्कस here यहाँ पे डिस्कस करना। Next I will write later आगे की चीज़ें मैं बाद में लिखूँगा या लिखूँगी डॉट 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 डायरी में कई बार लोग ऐसा भी लिखते हैं स्टूडेंट्स याद रखिएगा thank you diary good night diary तो वो भी चलता है, ध्यान रखिएगा। मतलब आप चाहें तो यहाँ एक दो पॉइंट्स कुछ और आपके मन में हो तो जोड़ सकते हैं। तो इस तरीके से डायरी में आप अपने thoughts feeling reaction experience interest और ड्रीम्स ये सभी चीज़ें लिख सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.